हेलो दोस्तो, س्वागत है आपको लूम सोलर यूट्यूब चैनल पर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इनडिया में आने वाली इलेक्ट्रिक आर के बारे में इसमें हम जानेंगे इलेक्ट्रिक कार के बेसिक जानकारी इससे आने वाली बिजली विल और इसका समधान क्या है तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक कार की लूप का तो यह इसका फ्रंट भीव है यह इसका बैक साइड भीव है और यह इसका साइड भीव है यह दिखने में normal diesel और petrol गाड़ी जैसा ही दिखता है इस गाड़ी की component की बात करें तो इसमें सबसे major component है इसका body, lithium battery, high capacity DC motor और इसका charger इस गाड़ी के साथ आता है दो charger, AC ball box charger और portable charger AC ball box charger जो आपके घर में installed होता है और portable charger जो गाड़ी में रखकर आप कहीं भी carry कर सकते हैं इसके लिए तिसरा charger है DC quick charger जो सरकार, power distribution company और automobile company के collaboration के साथ जगह जगह पर यह install किया जा रहा है यदि आप अपने घर से बाहर जैसे की office यकिनी के relative के यहां जाने पर आपको चार्ज करने की जरूरत पड़ती है तो आप portable charger से इसको चार्ज कर सकते हैं जिसमें कम से कम यह 19 hours में full charge होगा और यदि आपको out of city जाने की जरूरत पड़ गई तो जाने से पहले यह जरूर आप पता कर ले कि रास्ते में क्या DC quick charger installed है या नहीं है यदि नहीं है तो इसके साथ बाहर जाना risky है यदि गारी खरीद रहे है और इसकी top speed की बात ना करे तो ऐसा हो नहीं सकता है electric car की top speed 100 km से लेके 1500 km के बीच में होती है अब बात करते हैं कि एक बार हम full charge करेंगे तो यह कितने km चलेगा तो इसका calculation बहुत ही simple है हर electric car का अलग अलग range है यह depend करता है उसमें कितने kilowatt का lithium battery लगा हुआ है और उसमें जो लगा हुआ जो motor है कितना power consume करता है हम बात करें इस electric car का तो यह single charge पर 452 km तक जाएगा यह गाड़ी कम से कम 300 km चलेगी जिसमें आप चाहे traffic signal में हो चाहे AC के साथ huge कर रहे हो चाहे आप full passenger के साथ चला रहे हो अब समझते हैं इसको driving कैसे क्या जाता है electric car automatic car जैसी होती है इसमें कोई clutch नहीं होता है यह normal इसमें display control होता है आप किस mode में drive करना चाहते हैं driving mode या high speed mode neutral और back इसमें accelerator का यूज होता है right leg से आप accelerator यूज करेंगे जब accelerator आप देंगे गाड़ी तेज चलेगी accelerator कम करेंगे गाड़ी कम हो जाएगी left leg बहुत ही ideal यूज होता है आप बहुत ही कम इसका यूज किया जाता है इसमें display system है हर information बैटरी कितना charge है direction everything आपको डिस्पले में सब कुछ दिखते रहता है कितने किलो मीटर तक जाएगी बैटरी का level सब कुछ आपको डिस्पले में दिखते रहेगा इसकी seat की quality और body की design luxury और premium बनाया गया है electric car different different color में है so आप color का भी selection का option है आपके पास इस गाड़ी में music system, AC और अन्र जो feature होनी चाहिए उस सारा इसमें available है अब आपको electric car और diesel और petrol car में difference पता होना बहुत ही जरूरी है यदि हम बात करें initial investment का तो electric car में लगव 13 लाग से लेकर 25 लाग तक की होती है वही पर diesel और petrol गाड़ी में 4 लाग से लेकर 18 लाग की होती है अब हम बात करते हैं खरीदने के बाद कितना खर्चा आता है इसको हम ऐसे समझते हैं कोई भी गाड़ी की जो life होती है एक लाग किलोमीटर चलने की होती है यदि आप electric car खरीचते है तो electric car की जो cost आती है पर किलोमीटर एवन रुपीज पर किलोमीटर आता है वही पर diesel और petrol गाड़ी की बात करें तो लगवक 7 रुपे पर किलोमीटर cost आता है इस हिसाब से आपको electric car में एक लाख रुपया अलग से पे करना पड़ता है पूरे life में 8-9 साल में वही पर diesel और petrol गाड़ियों में आपको 7-8 लाख रुपया अलग से आपको पूरे life में पे करना पड़त हैं electric गाड़ी में आपको one time आपको investment करना पड़ता है इसी के साथ कुछ और benefits की बात कर लेते हैं इसके साथ इसका जो सबसे बड़ा benefits है बार बार petrol pump पर जाने का tension नहीं है या घर पर ही चार्ज हो जाएगा electric car को promote करने के लिए हमारी सरकार भी step उठा चुकी है इसके लिए दिल्ली सरकार ने सबसे पहली initiative ले चुके है यदि आप electric car खरिते हैं और दिल्ली के निवासी है तो आपको डेढ़ लाख रुपया आपको खरिते समय कम देना है यह technology हमारे देश को pollution free करेगा और हम लोग safe रहेंगे अब हम बात करते हैं सबसे ज़्यादे पूछे जाने वाले सवाल which and what capacity of solar panel ice would install to reduce electricity build जब हम AC खरिते हैं हमारे माइंड में एक ही चीज़ चलता है कितना बिजली बिल आएगा सेम चीज़ जब electric car खरिते हैं तो एक ही माइंड में रहता है कि बिजली बिल कितना आए हो चार्जर आउट्पुट है 32 एंपियर का है इसको चार्ज होने में जो टाइम लएगा six hours का लएगा तो इसके लिए जो electricity required होगा लगवक 42 units electricity की जरूरत होगी जब 42 units कंज्यूम करेगा तब electricity bill आपके एरिया में जितना है अब आप अपने electricity bill की मदद से आप यह कल्कुले करते हैं तो हमारा विजली बिल कितना आएगा सपोज हम यहां पर seven रूपीज पर unit के हिसाब से कल्कुलेट कर रहे हैं तो यहां पर हमारा वन टाइम चार्ज करने का जो कौश्ट जा रहा हो 300 से लेके 500 रूपीज तक जा रहा है ओवरॉल हम बताएं तो आपके जो current electricity bill है उ solar system लगाने की जरूरत पड़ेगी जो solar system grid connected और on grid solar system होगा जिसकी मदद से दिन के टाइम में आप बेजली अपने घर में बनाएंगे और रात में जब आप घर बापस जाएंगे तो car को charge करेंगे अब यदि बात करें 5 kilowatt solar system की price की तो लगवग आपको 3 लाख से लेके 4 लाख के बीच में आपको market में available हो जाएगा इंडिया में electric car manufacturer की बात करें तो Tata Motors, MG Motors, Hyundai, Mahindra और international market की बात करें तो Tesla available है इन सभी गाडियों का test drive करने के लिए इनके official website पर जाके आप test drive बुक कर सकते हैं इसके अधिर जानकारी आपको वहां से मिल जाएगी यदि आप भी चाह रहे अपने घर पर electric car खरिदने के लिए और चाहते हैं कि आपका electric car free में charge हो इसके लिए आज ही solar के लिए request करें हमारे website www.lumsoar.com हमारे engineer आपको suggest करेंगे कौन सा system लगाना चाहिए कितने kilowatt का system लगेगा कितना खर्चा आएगा तो आज ही inquiry book करें ऐसे innovative वीडियो देखने के लिए हमारे channel को support करें और उन सभी दोस्तों को जरूर सेयर करें जो electric car खरिदने की plan कर रहे हैं या खरीद चुके हैं मिलते हैं अगले वीडियो में thank you so much